Good day to all of you. जैसे कि आप जानते हैं, इस वीक की पहली क्लास में आप कुछ नया सीखते हैं और उसके अगले क्लास में आप उसका अभ्यास करते हैं। आइए अब पिछली क्लास का रिवीजन शुरू करते हैं। क्या आपको याद है कि आपने पिछली क्लास में क्या सीखा था? आपने पिछली क्लास में इंसर्ट, फॉर्मेट और टूल ऑप्शन के बारे में सीखा था। इसीलिए आइए पहले इनका रिवीजन शुरू करते हैं। एनिमेटेड इमेज क्या होता है? एनिमेटेड इमेज की मदद से आप स्लाइड पर इंसर्ट की गई सभी पिक्चर को एक इमेज में ऐड करके उन सभी पिक्चर को एक एक करके देख सकते हैं। क्या आप जानते हैं, अगर आपको इम्प्रेस के स्लाइड पर कोई MP3 या वीडियो प्ले करनी हो तो कौन से विकल्प का उपयोग करेंगे? अगर आपको अपने इम्प्रेस में कोई भी MP3 या वीडियो को प्ले करना है तो आप इंसर्ट मेन्यू के मूवी एंड साउंड विकल्प का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं इम्प्रेस में की गई ड्राइंग को क्रॉप की मदद से कट कर सकते हैं अथवा नहीं? नहीं, क्योंकि क्रॉप पिक्चर का उपयोग सिर्फ आप तब करेंगे जब किसी पिक्चर को इंसर्ट कर चुके हैं और आप उसे क्रॉप करना चाहते हैं तो आप उसे क्रॉप पिक्चर की मदद से क्रॉप कर सकते हैं। स्पेलिंग को चेक करने के लिए कौन से शॉर्टकट कमांड का उपयोग करेंगे? स्पेलिंग को चेक करने के लिए आप F7 का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं इम्प्रेस के किस मेन्यू बार के अंदर text, line, area, style and formatting विकल्प आता है? फॉर्मेट मेन्यू के अंदर text, line, styles and formatting विकल्प का ऑप्शन आता है। क्या आप बता सकते हैं कलर रिप्लेसर से क्या होता है? कलर रिप्लेसर के द्वारा आप किसी पिक्चर में जो कलर है उसे आप कलर रिप्लेसर की मदद से ले सकते हैं और उसके किसी दूसरे कलर के साथ बदल सकते हैं। क्या आप जानते हैं मिनिमाइज प्रेजेंटेशन का उपयोग क्यों करते हैं? इसके द्वारा आप अपने प्रेजेंटेशन की फाइल के साइज को रिड्यूस कर सकते हैं। इसके द्वारा आप अपने इमेज को कंप्रेस्ड कर सकते हैं। इसके द्वारा आप अपने इम्प्रेस के प्रेजेंटेशन की समरी को देख सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं फाइल के विजार्ड ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? विजार्ड एक ऐसा ऑप्शन है जो आपको लेटर, फैक्स, प्रेजेंटेशन इत्यादि के फॉर्मेट को तैयार करने में मदद करता है, जिसे आप अपने ऑफिस के उपयोग में ला सकते हैं।
अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें, इम्प्रेस की फ़ाइल को ओपन करें। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास में आप सभी पिछली क्लास का रिवीजन करेंगे। सबसे पहले आप लेआउट में से टाइटल स्लाइड लेआउट को सिलेक्ट करें और फिर दिए गए लाइन को टाइप करें और उसे पाँच बार कॉपी पेस्ट करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर कॉपी पेस्ट करना सीखते हैं। एक से ज़्यादा बनाने के लिए हम इस लाइन को कॉपी पेस्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले इस लाइन को सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने इस लाइन को सेलेक्ट किया। आप भी लाइन को सेलेक्ट करें, किसी भी तरीके से आप लाइन को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप shortcut command control plus C paste करने के लिए कंट्रोल प्लस वी का उपयोग करेंगे। तो आप इस तरीके से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शन से कॉपी पेस्ट करना है तो आप वहाँ से भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने शॉर्टकट कमांड का उपयोग किया। तो इस प्रकार से आप भी एक लाइन को कॉपी पेस्ट करके दिखाएँ।
अब आप एक नई स्लाइड लें और आप उसमें मूवी एंड साउंड ऑप्शन का उपयोग करके दिखाएँ और फिर उसके बारे में कुछ टाइप करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से मूवी एंड साउंड विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, मूवी एंड साउंड विकल्प की मदद से आप अपने स्लाइड पर किसी भी प्रकार के मल्टीमीडिया को इंसर्ट कर सकते हैं, वो चाहे वीडियो हो या ऑडियो या पिक्चर, आप इसे अपने स्लाइड पर इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले न्यू स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक नई स्लाइड को इंसर्ट किया। अभी ये टाइटल कंटेंट है, आप चाहें तो यहाँ से भी इंसर्ट कर सकते हैं मूवी को, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर यहाँ पे मूवी इंसर्ट करना चाहते हैं तो इस विकल्प पे क्लिक करें, तो डायरेक्ट जहाँ पे भी आपकी फाइल है यहाँ से फाइल ओपन हो जाएगी। फिर आप अपने वीडियो या ऑडियो को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। हमें मूवी एंड साउंड को इंसर्ट मेन्यू के द्वारा इंसर्ट करना है, इसके लिए हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया, मूवी एंड साउंड विकल्प को सेलेक्ट कर लिया। जैसे सेलेक्ट करेंगे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। आपने जहाँ पे भी किसी भी ऑडियो या वीडियो को सेव किया है आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अपने मल्टीमीडिया को आप सेलेक्ट कर सकते हैं वहाँ से।
हमने वीडियो ऑप्शन को सिलेक्ट किया, सैंपल वीडियो को ओपन किया। यहाँ पे एक वाइल्ड लाइफ का वीडियो है, हम इसको सिलेक्ट करेंगे, फिर ओपन कर देंगे। ओपन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे, यह वीडियो आपके स्लाइड पे, इस स्लाइड पर इंसर्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वह वीडियो यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। अगर आप इसके बारे में कुछ लिखना चाहते हैं तो टाइटल में आप इसका टाइटल दे सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे इसके टाइटल में वाइल्ड लाइफ लिखा। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे टाइटल में वाइल्ड लाइफ को टाइप कर दिया। अगर इसको आप प्ले करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्ले का बटन है, इस पे क्लिक करेंगे तो प्ले हो जाएगा, पॉज पे क्लिक करेंगे तो वीडियो पॉज हो जाएगा, स्टॉप करेंगे तो वीडियो स्टॉप हो जाएगा। मूवी एंड साउंड विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप एक और स्लाइड को इंसर्ट करें और उसकी समरी बनाएं, फिर आप उस समरी को स्लाइड के टाइटल में बदल कर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो को देखें और सीखें कि समरी स्लाइड को कैसे बनाएंगे। आइए वीडियो की मदद से समरी स्लाइड और एक्सपेंड स्लाइड के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने दो स्लाइड को, हमारे पास दो स्लाइड है। दोनों स्लाइड में एक में पैराग्राफ और दूसरे में वीडियो है। इसके टाइटल में हमने कुछ लिखा हुआ है। अब हमने अगले स्लाइड को इंसर्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने टाइटल स्लाइड को सेलेक्ट किया और यहाँ पे टाइटल में हम इसके कुछ टाइप करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे Computer Shiksha टाइप किया। तो आप देख सकते हैं अभी हमारे पास तीन स्लाइड है, तीनों पे अलग-अलग टाइटल दिया हुआ है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब हमें इसके एक अलग से स्लाइड में इनको समरी को देखना है। इसके लिए इंसर्ट मेन्यू पे जाएंगे, इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे क्लिक किया, फिर समरी स्लाइड को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही समरी स्लाइड को सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं एक अलग से स्लाइड इंसर्ट हुआ है और वहाँ पे जो टाइटल बार में टाइटल दिया था उसका टाइटल इसमें शो हो रहा है, वाइल्ड लाइफ और Computer Shiksha, अलग से इसका समरी बन के आ गया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आपको इन दोनों टाइटल को अलग-अलग स्लाइड के अंदर कन्वर्ट करना है, आप चाहते हैं कि वाइल्ड लाइफ और Computer Shiksha एक अलग-अलग स्लाइड में बन के आए, उसके लिए आपको एक्सपेंड स्लाइड का उपयोग करना है। इसके लिए आप इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद एक्सपेंड स्लाइड पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप एक्सपेंड स्लाइड पे क्लिक करेंगे, जो आपका समरी बन के आया था वो दोनों अलग स्लाइड में बन के आ जाएगा। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, Computer Shiksha उसके टाइटल में आ गया और सेकंड में वाइल्ड लाइफ, ये दोनों इंडिविजुअल अलग अलग स्लाइड बन के आ गए। और इसके अंदर जो हमने टाइटल लिखा था वो टाइटल ऊपर लिख के आ रहा है। तो इस प्रकार से आप समरी स्लाइड और एक्सपेंड स्लाइड का उपयोग कर सकते हैं। अब आप एक नई स्लाइड को इंसर्ट करें। ध्यान रहे यह स्लाइड आपकी ब्लैंक स्लाइड होनी चाहिए। उसके बाद आप इसमें एनिमेटेड इमेज ऑप्शन का उपयोग करके दिखाएं। अगर एनिमेटेड इमेज को बनाने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें और देखें कि इसका उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से एनिमेटेड इमेज का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, एनिमेटेड इमेज की मदद से आप एक से ज़्यादा इमेज को इंसर्ट करके उसे एनिमेशन के रूप में देख सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक नई स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर इसे ब्लैंक कर दें। हमने लेआउट ऑप्शन में जाकर उसे ब्लैंक किया। अब हमें इस स्लाइड पर पिक्चर को इंसर्ट करना है। इसके लिए आप सभी को इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करना है। हमने यहाँ पे एनिमेटेड इमेज को पहले सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं कि बॉक्स आ गया। अब हम पिक्चर को इंसर्ट करेंगे। उसके लिए पिक्चर विकल्प पे जाएं, फ्रॉम फाइल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जहाँ पे भी आपने पिक्चर को सेव किया है या आप बाय डिफ़ॉल्ट जो कंप्यूटर के अंदर कुछ पिक्चर्स होता है आप उसे इंसर्ट कर सकते हैं। हमने पिक्चर को सेलेक्ट किया और ओपन पे क्लिक कर दिया। उसके बाद अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना है। हमने अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया क्योंकि हमें एक से ज़्यादा पिक्चर को इंसर्ट करना है, इसीलिए अब हम इस पिक्चर को डिलीट करके अब दूसरे पिक्चर को इंसर्ट करेंगे। उसके लिए फिर से इंसर्ट मेन्यू पे जाएंगे, पिक्चर ऑप्शन पे जाएंगे, फ्रॉम फाइल ऑप्शन को सिलेक्ट किया और लाइट हाउस ऑप्शन को सिलेक्ट करके फिर से पिक्चर इंसर्ट हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर से अप्लाई ऑब्जेक्ट पर आपको क्लिक करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, फिर इस पिक्चर को डिलीट कर देंगे। फिर से नेक्स्ट पिक्चर को इंसर्ट करना है। उसके लिए इंसर्ट मेन्यू पे जाएंगे, पिक्चर ऑप्शन पे जाएंगे, फ्रॉम फाइल, फिर से कोई से भी पिक्चर आप इंसर्ट कर लें जिसे आप इंसर्ट करना चाहते हैं, जिसे आप एनिमेशन के रूप में देखना चाहते हैं। हमने इस पिक्चर को सिलेक्ट किया, डेजर्ट को, फिर ओपन पे क्लिक कर देंगे।
फिर से अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर दें। हमने अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर दिया। फिर से इस पिक्चर को डिलीट कर दें। एक और पिक्चर को इंसर्ट कर लें। पिक्चर विकल्प पे जाएं, फ्रॉम फाइल पे क्लिक करें, किसी एक और पिक्चर को इंसर्ट कर लें। हमने इस पिक्चर को सेलेक्ट किया, ओपन पे क्लिक किया, ये पिक्चर इंसर्ट हो चुका है। अब फिर से हम अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, फिर से डिलीट करें, एक और पिक्चर को इंसर्ट करें। पिक्चर को इंसर्ट किया, फिर से अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया। अप्लाई ऑब्जेक्ट पे क्लिक करने के बाद क्रिएट पे क्लिक कर दें। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे, जितने भी पिक्चर आपने इंसर्ट किए थे उन सब का एक एनिमेशन बन जाएगा। उस एनिमेशन को देखने के लिए आप सभी को स्लाइड शो करना होगा। जब आप F5 press करके स्लाइड शो करेंगे तो आप देखेंगे जितने भी पिक्चर आपने इंसर्ट किया है वो एक साथ प्ले होगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, सिर्फ हम एक बार डाउन स्क्रॉल कर रहे हैं, डाउन एरो की का उपयोग कर रहे हैं, जितने भी इमेज को इंसर्ट किया वो अपने आप सारे एक साथ प्ले हो रहे हैं। तो इस प्रकार से आप एनिमेटेड इमेज का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी एक और स्लाइड को इंसर्ट करें, उसमें पिक्चर या चित्र के पोजीशन और साइज के विकल्प के द्वारा उसे चेंज करके दिखाएं और इसे रोटेट भी करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं पोजीशन एंड साइज का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक स्लाइड को इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे कोई एक पिक्चर को या किसी एक ड्राइंग को ड्रॉ कर लें। ड्राइंग टूल बार में से हमने एक शेप को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद उसे स्लाइड पे हम ड्रैग करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप भी इसी तरीके से एक कोई भी शेप को सेलेक्ट कर लें और इसे अपने स्लाइड पे ड्रॉ करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें इसके पोजीशन को चेंज करना है, इसके साइज को बदलना है। इसके लिए फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, यहाँ पे पोजीशन एंड साइज ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें।
फिर पोजीशन एंड साइज विकल्प को सेलेक्ट करें यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ पे पहला ऑप्शन पोजीशन का है, यहाँ पे पोजीशन एक्स और पोजीशन वाई। अगर आपको पोजीशन एक्स से या पोजीशन वाई के एंगल को चेंज करना है, जो इसके एक्सिस है उसे बदलना चाहते हैं, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर उसके विड्थ को बढ़ाना चाहते हैं या उसके हाइट को बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसके विड्थ और हाइट को भी बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ऊपर वाले बटन से नंबर इंक्रीज होंगे, नीचे वाले बटन से नंबर्स डिक्रीज होंगे। फिर रोटेशन का ऑप्शन आता है। अगर आपको इसका एंगल चेंज करना है तो आप यहाँ से उसका एंगल चेंज कर सकते हैं। जिस एंगल पे भी आप उसे रोटेट करना चाहते हैं वो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, जितना आपने एंगल को चेंज किया था ये उसी एंगल में ये आपको ऑब्जेक्ट रोटेट हो जाएगा। हमने यहाँ पे साइज भी इसका बढ़ाया था, तो आप देख सकते हैं इसका साइज भी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, इसकी विड्थ भी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। तो इस प्रकार से आप पोजीशन एंड साइज का उपयोग कर सकते हैं और इसकी मदद से आप ऑब्जेक्ट के एंगल को भी चेंज कर सकते हैं।
अब आप सभी किसी चित्र अथवा ड्राइंग में लाइन ऑप्शन का उपयोग करके दिखाएं। आप इसे सभी लाइन प्रॉपर्टी और एरो स्टाइल के सभी ऑप्शन का अभ्यास करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें।
आइए वीडियो को देखकर लाइन के ऊपर फॉर्मेटिंग करना सीखते हैं। अगर लाइन को अलग-अलग स्टाइल में करना है तो कैसे करेंगे? इसके लिए सबसे पहले एक लाइन को इंसर्ट कर लें या ड्रॉ कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने ड्राइंग टूल बार में से एक लाइन, हमने ड्राइंग टूल बार में से लाइन टूल को सेलेक्ट किया और स्लाइड के ऊपर एक लाइन को ड्रॉ कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें इसके अंदर फॉर्मेटिंग करना है। इसके लिए आपको फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लाइन विकल्प को सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक बॉक्स आ जाएगा। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे लाइन विकल्प पहले से ही सेलेक्ट है। यहाँ पे लाइन प्रॉपर्टी में पहला ऑप्शन लाइन स्टाइल है। यहाँ पे आपको जिस स्टाइल में भी लाइन चाहिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के लाइन स्टाइल दिया हुआ है। हमने यहाँ पे फाइन डैशेस जो लाइन का एक टाइप है उसको हमने सेलेक्ट किया। फिर अगर आप उसके लाइन के कलर को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कलर को चेंज कर सकते हैं। अगर लाइन के विड्थ को बढ़ाना है तो आप यहाँ से इसके विड्थ को बढ़ा भी सकते हैं। अगर आप लाइन के ऊपर एरो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से एरो लगा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ से एरो लगाया। अगर एरो की विड्थ को बढ़ाना है तो आप यहाँ से विड्थ बढ़ा सकते हैं।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगला ऑप्शन शैडो का है। पहला ऑप्शन इसमें प्रॉपर्टी यूज शैडो पे क्लिक कर दें, फिर पोजीशन आएगा कि आपको लाइन का जो शैडो है किस डायरेक्शन में चाहिए, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, वो डायरेक्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के डायरेक्शन दिए हुए हैं, जिस डायरेक्शन में भी आपको चाहिए। फिर डिस्टेंस का ऑप्शन है, डिस्टेंस की ऑप्शन से आप जो लाइन है उससे शैडो कितनी दूर होनी चाहिए वो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। फिर कलर है, कलर से आप शैडो का कलर दे सकते हैं। अगला ऑप्शन लाइन स्टाइल का है। यहाँ पे लाइन स्टाइल में और एरो स्टाइल में खुद से कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप अलग से लाइन के स्टाइल या एरो स्टाइल को अपने नाम के साथ सेव करना चाहते हैं तो उसे आप यहाँ से सेव करके उसे ऐड कर सकते हैं। तो आप देखेंगे जो आपने स्टाइल को, लाइन स्टाइल को सिलेक्ट किया था वो यहाँ पे अप्लाई हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शैडो भी बन के आ गई है। जो भी आपने फॉर्मेटिंग किया था वो फॉर्मेटिंग आपके लाइन के ऊपर आ चुकी है। तो इस प्रकार से आप लाइन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप एक नई स्लाइड को इंसर्ट करें, फिर उसमें एरिया ऑप्शन के सभी ऑप्शन की मदद से फॉर्मेटिंग करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो आप सभी वीडियो को देखकर इन सभी ऑप्शन का उपयोग करना सीखें और या और इसका अभ्यास करें। आइए वीडियो को देखकर एरिया विकल्प के बारे में सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपके स्लाइड पे कोई ड्राइंग होनी चाहिए। अगर कोई ड्राइंग नहीं बनाया है तो आप ड्राइंग टूल बार में जाके किसी भी एक ड्राइंग को बना लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे नया स्लाइड को इंसर्ट किया। नया स्लाइड इंसर्ट होने के बाद ड्राइंग टूल बार में से कोई शेप को सेलेक्ट कर लें, फिर स्लाइड पे ड्रैग कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इस शेप को ड्रैग किया। अब एरिया की मदद से अब इसके अंदर हम फॉर्मेटिंग करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं एरिया की मदद से हम अलग अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। उसमें हम उसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं, कलर को, टेक्स्ट को या टेक्सचर्स को, इन सभी चीज़ों को आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। सबसे पहले इमेज को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें। फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करने के बाद एरिया विकल्प को सेलेक्ट कर लें। तो यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। बाय डिफॉल्ट एरिया सेलेक्ट है। पहला ऑप्शन फिल का होता है इसमें। इसके अंदर कलर, हैचिंग, बिटमैप अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं। आप जो भी टेक्सचर्स या फॉर्मेटिंग इमेज के अंदर जैसे चाहिए आप उसे यहाँ से फिल कर सकते हैं।
हमने बिटमैप ऑप्शन को सेलेक्ट किया और हमने एक पैट एक स्टाइल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। फिर यहाँ पे पोजीशन दिखाया जा रहा है कि आपको जो स्टाइल है या पैटर्न है किस पोजीशन में चाहिए वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन शैडो का है तो हमने you shadow पे क्लिक किया। फिर ये पोजीशन है, जिस डायरेक्शन में आपको शैडो चाहिए उस डायरेक्शन को आप सेलेक्ट कर लें। फिर डिस्टेंस है, जितनी दूर आपको शैडो चाहिए वो आप डिस्टेंस यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगला ऑप्शन कलर का है, शैडो का कलर अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फिर ये ट्रांसपेरेंसी का है कि आपको शैडो कितना दिखाई देना देखना चाहते हैं, डार्क या लाइट, वो आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ट्रांसपेरेंसी में जो आपने अंदर इमेज के अंदर जो कलर फिल किया है या स्टाइल को जो भी स्टाइल दिया है, अगर आप उसकी ट्रांसपेरेंसी को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फिर ग्रेडियंट है, जो उसका टेक्सचर है, जो लाइन है, अगर उसके आपको स्टाइल को चेंज करना है, उसके एंगल को चेंज करना है या बॉर्डर देना है तो आप वो सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब इस पर क्लिक करेंगे ओके के बटन पे तो ये सारी चीज़ें आपके ऑब्जेक्ट पे अप्लाई हो जाएगा। आगे के ऑप्शंस में colour, gradient, hatching, bitmap, इसके इससे आप अगर आप अलग से कोई कलर चाहिए तो आप उसके अंदर एडिटिंग कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं, अपने नाम से बना सकते हैं। इसी प्रकार से ग्रेडियंट के अंदर भी अलग से कोई टेक्सचर्स को आप बना सकते हैं। हैचिंग में भी आप अपना अपने अकॉर्डिंग कोई अलग से एक स्टाइल को क्रिएट कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। इसी प्रकार से बिटमैप में भी आप अलग से एक टेक्सचर्स को आप बना सकते हैं, उसे क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि आपको बताया जा चुका है। फिर ओके पे क्लिक कर दें तो आप देखेंगे जो आपने स्टाइल सेलेक्ट किया था, जो फॉर्मेटिंग आपने किया था, शेडिंग लगाया था, वो सारी चीज़ें आपको इस इमेज में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप एरिया ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सामने दिए गए चित्र की तरह स्पेलिंग अपनी स्लाइड पर टाइप करें और फिर उन्हें स्पेलिंग चेक की मदद से सही करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प के बारे में सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे कुछ वर्ड्स को टाइप करें। हमने यहाँ पे करेंसी वर्ड को टाइप किया। आप देख सकते हैं हमने इसकी स्पेलिंग को रॉन्ग टाइप किया तो यहाँ इसके नीचे रेड कलर से अंडरलाइन हो चुका है। इसी प्रकार से हमने दूसरे वर्ड को टाइप किया। हमने यहाँ पे सॉफ्टवेयर लिखा, इसकी भी स्पेलिंग गलत है, आप देख सकते हैं ये रेड कलर से हाईलाइट हुआ है, इसके नीचे रेड कलर आ चुका है। हमने यहाँ पे एक्सट्रीमली टाइप किया, देख सकते हैं ये भी गलत स्पेलिंग है। अगला वर्ड हमने इनेबिलिटी टाइप किया। आप देखते हैं इसकी स्पेलिंग भी गलत है, इसके नीचे रेड कलर की लाइन आ, आ रही है। अब हमें इसको ठीक करना है। इसको ठीक करने के लिए जिसे हमें करेंसी वर्ड को ठीक करना है वहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपने पॉइंटर को टूल्स मेन्यू पे लेके जाएँगे, वहाँ पे क्लिक करेंगे। पहले ऑप्शन स्पेलिंग का है, उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जहाँ पे नॉट इन डिक्शनरी में लिखा है वहाँ पे रेड कलर से वो वर्ड हाईलाइट हो रहा है और टेक्स्ट लैंग्वेज में जो लैंग्वेज है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इंग्लिश यूएसए। उसी के नीचे एक सजेशन है, सजेशन बॉक्स में जितने उससे रिलेटेड वर्ड्स हैं वो यहाँ पे वर्ड आया हुआ है, उनमें से आप जो करेक्ट स्पेलिंग है उसे सिलेक्ट करके चेंज पे क्लिक कर दें, वो चेंज हो जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा। अगला वर्ड सॉफ्टवेयर का है, सॉफ्टवेयर के यहाँ पे स्पेलिंग आया है, उसे सेलेक्ट करें जो सही स्पेलिंग है, फिर चेंज पे क्लिक कर दें। आप देखते हैं अब रेड कलर से एक्सट्रीमली हाईलाइट हो रहा है। यहाँ पे इसका स्पेलिंग देखें, सही जो स्पेलिंग है उसको सेलेक्ट करें और चेंज पे क्लिक कर दें। इसी प्रकार से इनेबिलिटी, ये भी रेड कलर से हाईलाइट हो रहा है। यहाँ पे देखें सजेशन बॉक्स में जो राइट करेक्ट वर्ड है उसको सेलेक्ट करें और चेंज पे क्लिक कर दें। तब आप देख सकते हैं जितने भी आपने ये रॉन्ग स्पेलिंग टाइप किए थे ये सारे अब सही हो चुके हैं, करेक्ट हो चुके हैं। तो इस प्रकार से आप स्पेलिंग एंड ग्रामर का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी किसी एक स्लाइड पर कोई पिक्चर को ले कर दिखाएं, फिर उसे कलर रिप्लेसर की मदद से आप उसका कलर बदल कर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से कलर रिप्लेसर का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कलर रिप्लेसर की मदद से आप पिक्चर के अंदर किसी भी कलर को उसके बैकग्राउंड के कलर को रिप्लेस कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक स्लाइड को इंसर्ट करें। अगर पहले से पिक्चर इंसर्ट किया हुआ है तो आप उसे रिप्लेस करके दिखाएं। अगर नहीं इंसर्ट किया हुआ है तो एक पिक्चर को इंसर्ट करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक पिक्चर को इंसर्ट किया। किसी भी एक पिक्चर को आप इंसर्ट कर लें। हमने इस पिक्चर को इंसर्ट किया। अभी आप देख सकते हैं ये टाइटल स्लाइड है, इसको हम पहले ब्लैंक स्लाइड में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हमने इसे डिलीट किया, ब्लैंक स्लाइड में इसे कन्वर्ट कर लिया पहले, फिर से अब एक पिक्चर को इंसर्ट करेंगे। इसके लिए आप सभी को इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करना है, पिक्चर विकल्प पे जाना है और किसी भी एक पिक्चर को आप सेलेक्ट कर लें। फ्रॉम फाइल ऑप्शन को पहले सेलेक्ट करें, फिर जहाँ पे भी आपका पिक्चर है वहाँ से इसे इंसर्ट कर लें।
जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे हमने एक पिक्चर को इंसर्ट किया। अब हमें इसके बैकग्राउंड जो आपको ये स्टोन्स दिखाई दे रहे हैं, इसका हमें कलर को रिप्लेस करना है। इसके लिए सबसे पहले हम टूल्स विकल्प पे जाएँगे और कलर रिप्लेसर ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और फिर जिसका भी कलर रिप्लेस करना है, पहले उस कलर को पिक कर लें। हमने यहाँ पे कलर को पिक किया। अब हमें इसे किसी दूसरे कलर के साथ रिप्लेस करना है। जहाँ पे रिप्लेस विद का ऑप्शन है, वहाँ से आप किसी दूसरे कलर को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद इसके टॉलरेंस को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से। फिर उसे रिप्लेस पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे भी ब्लैक कलर था, जो कलर था, उसे ऑरेंज कलर के साथ रिप्लेस हो गया ये। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर इसे आप फिर से रिप्लेस करना चाहते हैं, फिर से टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, कलर रिप्लेसर पे क्लिक करें, पिक ऑप्शन को सेलेक्ट करें, कलर को पिक कर लें जिस कलर को भी आप रिप्लेस करना चाहते हैं। फिर जिसके साथ आप रिप्लेस करना चाहते हैं उस कलर को रिप्लेस विद में उस कलर को सेलेक्ट कर लें, फिर रिप्लेस पे क्लिक कर दें। तो आप देखेंगे वह कलर पहले वाले कलर के साथ रिप्लेस हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप कलर रिप्लेसर का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपनी इम्प्रेस की किसी भी एक स्लाइड में स्प्रेडशीट को ऐड करके दिखाएँ, कुछ डेटा एंट्री करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से ऑब्जेक्ट विकल्प के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, ऑब्जेक्ट की मदद से आप कोई इम्प्रेस की फ़ाइल में किसी दूसरे फ़ाइल को आप यूज़ कर सकते हैं या अलग से कोई ऑब्जेक्ट को इंसर्ट करके उसका लिंक बना सकते हैं। इसके लिए सभी को, आप सभी को इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर ऑब्जेक्ट विकल्प को सेलेक्ट करना है, फिर ओ एल ई ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमें यहाँ पे प्रेजेंटेशन, हमें यहाँ पे स्प्रेडशीट चाहिए, हमें उसकी फ़ाइल को ओपन करना है, तो यहाँ पे ओपन ऑफ़िस स्प्रेडशीट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पे क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्प्रेडशीट है, जो कैल्क है, उसकी छोटी सी एक फ़ाइल यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप यहाँ पे वह सभी कार्य कर सकते हैं जो आप स्प्रेडशीट के अंदर कार्य करते हैं। अगर आपको डेटा एंट्री करना है तो आप यहाँ पे डेटा एंट्री कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे counting one two three four लिखा। अगर टेक्स्ट आपको टाइप करना है अल्फ़ाबेट्स में तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप डेटा बनाना चाहते हो तो आप यहाँ से डेटा बना सकते हैं। इससे बाहर आना है। बाहर आने के लिए आपको इस छोटी सी फ़ाइल जो स्प्रेडशीट की है उसे बाहर क्लिक करना है। जैसे ही आप बाहर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो भी आपने टाइप किया था वो आपके इम्प्रेस की फ़ाइल पे शो हो रहा है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे काउंटिंग और जो अल्फाबेट्स लिखा हुआ था वो यहाँ पर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। जब आप इस पर दोबारा क्लिक करेंगे, जब आप एक बार इस पर क्लिक करेंगे तो ग्रीन कलर का डॉट बना जाएगा। अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो आप डिलीट का बटन दबा दें, इससे डिलीट हो जाएगा। अगर इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो फिर से यह फ़ाइल ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये फॉर्मूला बार है, जैसे कि आप जानते हैं कि स्प्रेडशीट के अंदर फॉर्मूला बार होता है। अगर आप कोई फॉर्मूला यूज़ करना चाहते हैं तो भी आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हम यहाँ पे सम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए हमने इक्वल टू सम टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। जिस नंबर का भी आप टोटल करना चाहते हैं, हमने इस नंबर को सिलेक्ट किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही हमने एंटर बटन प्रेस किया, जो नंबर को हमने सेलेक्ट किया था उसको टोटल कर दिया। यहाँ पे टोटल आंसर सिक्स आ गया। तो इस प्रकार से आप प्रेजेंटेशन की फ़ाइल में स्प्रेडशीट के सभी विकल्प को आप यूज़ कर सकते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी मिनिमाइज प्रेजेंटेशन विकल्प का उपयोग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से मिनिमाइज प्रेजेंटेशन के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, मिनिमाइज प्रेजेंटेशन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, उसके साइज़ को कंप्रेस करके एक अलग से सेम वैसे ही डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, लेकिन वो साइज़ में कम होगा। इसके लिए सबसे पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, फिर मिनिमाइज प्रेजेंटेशन पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब आप मिनिमाइज प्रेजेंटेशन विकल्प को सिलेक्ट करेंगे एक बॉक्स बन के आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट इंट्रोडक्शन ऑप्शन पहले स्टेप सेलेक्ट है, फिर आपको नेक्स्ट विकल्प पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे सेटिंग है कि आपको किस तरीके का आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, screen optimize, projector optimize, print optimize, screen optimize, projector. आप इनमें से किसी भी एक विकल्प को सेलेक्ट कर लें जिस तरीके का आप अपने डॉक्यूमेंट को बनाना चाहते हैं। हमने यहाँ पे screen optimize smallest file size को हमने सेलेक्ट किया, हमें कम फाइल साइज चाहिए इसीलिए। फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया। फिर यहाँ पे दो ऑप्शन है, लॉसलेस कंप्रेशन और जेपीजी कंप्रेशन। अगर इसके अंदर जितने भी जेपीजीज हैं, अगर उसको कंप्रेस करना चाहते हैं उस इमेज, उसके इमेज को, तो आप जेपीजी कंप्रेशन पे क्लिक कर दें। अगर लॉसलेस कंप्रेशन पे क्लिक करेंगे, जो आपकी फाइल होगी वो कंप्रेस हो जाएगी, लेकिन जो क्वालिटी रहेगी क्वालिटी सेम रहेगी, लेकिन फाइल का साइज थोड़ी कम हो जाएगी। फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे दो ऑप्शन है, for all O L E objects, for all objects not based on open document format. तो पहले ऑप्शन पे क्लिक कर दें, फिर जाके नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे apply changes to current presentation ये ऑप्शन, अगर जो भी आपने चेंजेस किए हैं अगर उसके अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो, तो पहले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद फिनिश पे क्लिक कर दें। जैसे ही फिनिश पे क्लिक करेंगे तो ये सेव करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप जो ये डुप्लीकेट प्रेजेंटेशन फाइल बनेगी उसे कहाँ पे सेव करना चाहते हैं, तो आप उसे किसी भी लोकेशन पे सेव कर सकते हैं, किसी भी नाम से आप सेव कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे नाम टाइप किया और सेव पे क्लिक कर दिया। जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे, जो ये डुप्लीकेट प्रेजेंटेशन है वह फाइल आपकी बन जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फाइल अभी कन्वर्ट हो रही है। यहाँ पे ओपन करने को पूछ रहा है, ओके पे क्लिक कर दें। तो अब आप देख सकते हैं जो ये डॉक्यूमेंट है आपका, एक डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट उसी के जैसे ये बन चुका है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप मिनिमाइज प्रेजेंटेशन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, इसीलिए आप सभी अपने इम्प्रेस की फ़ाइल को क्लोज करें और सिस्टम को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने पिछली क्लास का अभ्यास किया, जैसे कि expand slide, summary slide, animated image, object, movie and sound, line, area, text, spelling and colour replacer के बारे में सीखा।